आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Show graphically how the vapour pressure of a solvent and a solution of a non-volatile solute change with temperature. तो हमें ग्राफ बना के शो करना है, जो vapour pressure होगा वो प्योर solvent के केस में कैसा होगा solution का, और हम जब नॉन वॉलेटाइल सल्यूट ऐड कर देंगे तो कैसा होगा। Show on this graph the boiling points of the solvent and the solution. और हमें इस ग्राफ में बॉइलिंग पॉइंट भी शो करना है solvent और solution का, और बताना है किसका बॉइलिंग पॉइंट हायर होगा और क्यों। ठीक है, तो अब हमें पता है जो हमारा, हम जब भी नॉन वॉलेटाइल सल्यूट को ऐड करते हैं किसी solution में तो जो vapour pressure होता है वो कम हो जाता है, है ना। So when we add a non volatile solute तो क्या होगा, हमारा जो vapour pressure होगा वो डिक्रीज हो जाएगा, है ना। और हमें ये पता है कि जो vapour pressure होता है वो डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल होता है, टेम्परेचर के। यानी कि अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो हमारा vapour pressure भी इंक्रीज होगा। अब हम लोग ग्राफ बना लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे vapour pressure और इस साइड ले लेंगे हम लोग टेम्परेचर। ठीक है, तो अब जो प्योर solvent का ग्राफ जाएगा वो ऐसा जाएगा। ठीक है, अब क्या हो रहा है, हमारा जो नॉन वॉलेटाइल सल्यूट ऐड करेंगे यह है प्योर solvent का ग्राफ। अब अगर हम लोग नॉन वॉलेटाइल सल्यूट ऐड करते हैं तो क्या होगा, हमारा vapour pressure डिक्रीज हो जाएगा। तो जो solution होगा जिसमें हमारा नॉन वॉलेटाइल सल्यूट है उसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। ठीक है, ये ग्राफ किसका हो गया, solution का। ठीक है, तो ग्राफ तो बन गया हमारा vapour pressure का। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है कि vapour pressure पहले हमें शो करना है इसमें। तो हम लोग देख सकते हैं इसमें जो vapour pressure होगा प्योर solvent का वो ज़्यादा है और solution का जो vapour pressure है वो कम है। So vapour pressure of pure solvent is greater than vapour pressure of solution, क्योंकि नॉन वॉलेटाइल सल्यूट ऐड करने पे क्या होता है, हमारा vapour pressure डिक्रीज हो जाता है। अब हमें क्या करना है, बॉइलिंग पॉइंट शो करना है। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर हो गया जिसपे हमारा जो vapour pressure होता है solution का वो वन ए टी एम के बराबर होता है, है ना। तो हमें बॉइलिंग पॉइंट शो करना है। सो, यहाँ पे हम लोग vapour pressure ले लेते हैं वन ए टी एम।
तो प्योर solvent का boiling पॉइंट आ जाएगा इधर और जो हमारे solution का boiling पॉइंट है वो आ जाएगा इधर, ठीक है। सो ये हमारा boiling पॉइंट आ गया। अब हमसे पूछा गया है कि boiling पॉइंट में से कौन सा ज़्यादा होगा, तो हम लोग देख रहे हैं जो boiling पॉइंट होगा हमारा solution का है ना, वो ज़्यादा है किसके, boiling point of the pure solvent से। So boiling point of solution is greater than boiling point of pure solvent. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो हमारा boiling पॉइंट है ना वो vapour pressure से इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि अगर vapour pressure इंक्रीज होता है तो boiling पॉइंट डिक्रीज होता है। So boiling point is inversely proportional to vapour pressure, ठीक है। तो vapour pressure अगर हमारा इंक्रीज होगा तो हमारे solution को बॉईल होने के लिए टेम्परेचर कम देना पड़ेगा, तो उसका boiling पॉइंट क्या होगा, कम होगा। बट अगर vapour pressure कम है तो हमें ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा उस solution को बॉईल होने के लिए, तो उसका जो boiling पॉइंट होगा वो हाई हो जाएगा। अब सिंस हमारे solution में जिसमें नॉन वॉलेटाइल सल्यूट है उसका क्या होगा, vapour pressure कम होगा, इसीलिए उसका boiling पॉइंट ज़्यादा होगा क्योंकि हमें ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।